हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आकाश और स्वागत है आप सबका Pabbly Hindi पे। सो, आज की हमारे इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम अपने Shopify स्टोर पे रजिस्टर होने वाले न्यू कस्टमर्स को ऑटोमेटिकली हमारे Gmail अकाउंट से एक पर्सनलाइज्ड ईमेल सेंड कर सकते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि आपका एक Shopify स्टोर है और आप चाहते हैं कि जब भी कोई यूजर एज ए कस्टमर आपके उस स्टोर पर रजिस्टर हो, ऐड हो, तो आप उन यूजर्स के ईमेल पे एक पर्सनलाइज्ड ईमेल सेंड करें अपने Gmail अकाउंट से। अब वो चाहे तो ईमेल आप अपने प्रोडक्ट की मार्केटिंग के तौर पे कर सकते हैं, अपने स्टोर की मार्केटिंग के तौर पे कर सकते हैं, या फिर जस्ट एक वेलकम ईमेल सेंड कर सकते हैं। सो मैनुअली पहले अपने Shopify स्टोर से उस नए एडेड कस्टमर का डेटा कलेक्ट करना एंड देन मैनुअली उनके ईमेल एड्रेस पे एक पर्सनलाइज्ड ईमेल सेंड करना, जो मैनुअल प्रोसेस है दोस्तों, ये काफ़ी ज़्यादा रेपिटेटिव और टाइम कंज्यूमिंग हो सकता है। सो, यहाँ पे आपकी टाइम और एनर्जी इन दोनों को बचाने के लिए और आपकी इस पूरी प्रोसेस को ऑप्टिमाइज करने के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा क्यों ना आप एक Automation की हेल्प लें। सो, यहाँ आपका ऑब्वियस सा क्वेश्चन होगा, कैसा Automation? तो एक ऐसा Automation दोस्तों जिससे जैसे ही हमारे Shopify स्टोर पे एक नया कस्टमर रजिस्टर होगा, एक नया कस्टमर ऐड होगा, ऑटोमेटिकली उस कस्टमर के मेंशन किए गए ईमेल एड्रेस पर हम एक ईमेल सेंड कर देंगे हमारे Gmail अकाउंट से, एक पर्सनलाइज्ड ईमेल। है ना इंटरेस्टिंग दोस्तों? लेकिन इस Automation को सेटअप करने में एक छोटी सी प्रॉब्लम थी, वो ये कि Shopify और Gmail इन दोनों का ही आपस में कोई डायरेक्ट लिंक, कोई नेटिव इंटीग्रेशन नहीं है, कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है। तो अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आज हम जिस सॉफ्टवेयर का यूज करेंगे उसका नाम है Pabbly Connect. Pabbly Connect basically एक Automation एंड इंटीग्रेशन सॉफ्टवेयर है जिसकी हेल्प से हम Shopify और Gmail इन दोनों को ही आपस में इंटीग्रेट करेंगे और ये पूरा Automation सेटअप करेंगे। साथ ही साथ इस वीडियो में सिखाए जाने वाले इस Automation की मैं आपको सबसे खास बात बता दूं कि इस Automation को सेटअप करने के लिए आपको किसी भी तरीके की कोडिंग स्किल्स या प्रोग्रामिंग नॉलेज का जरूरी नहीं है। एक नॉन टेक्निकल यूजर भी इस पूरे Automation को बहुत ही इजीली सेटअप कर सकता है। तो चलिए अब हम फाइनली शुरू करते हैं इस अमेजिंग से Automation को सेटअप करने की हमारी प्रोसेस। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, हम आ चुके हैं Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। इस डैशबोर्ड पे हम आए हैं अपने Pabbly अकाउंट में लॉगिन करके। अगर आप भी Pabbly पे अपना फ्री अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो आए अपने ब्राउजर में यहाँ सर्च करें P A B B L Y Pabbly dot com और Pabbly dot com पे आते ही साइन अप फ्री इस बटन पर क्लिक करके महज दो मिनट में आप भी Pabbly पे अपना फ्री अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। सो Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद हम यहाँ क्लिक करेंगे क्रिएट वर्कफ्लो पे और देंगे इस वर्कफ्लो को एक नाम। तो एग्जाम्पल के लिए मैं अपने इस वर्कफ्लो को नाम देता हूँ Shopify to Gmail और क्लिक करता हूँ क्रिएट पे। क्रिएट पे क्लिक करते ही यहाँ पे ओपन हो चुका है हमारे पास हमारा वर्कफ्लो और इस वर्कफ्लो में हमें यहाँ दो विंडोज दिखाई देती हैं, एक है ट्रिगर विंडो, दूसरी है एक्शन विंडो। तो ट्रिगर और एक्शन बेसिकली वो दोनों कॉन्सेप्ट्स है, वो दोनों प्रिंसिपल्स है जिस पे ये पूरा Automation काम करता है। जिसमें ट्रिगर कहता है when this happens, यानी कि जब ऐसा हो, और एक्शन कहता है डू दिस, यानी कि ऐसा करे।
सो, आज के हमारे इस वीडियो के यूज़ केस में जब भी हमारे शॉपिफाई स्टोर पे एक नया कस्टमर ऐड हो, एक नया कस्टमर रजिस्टर हो, तो ऑटोमेटिकली उस कस्टमर के ईमेल एड्रेस पर हमारे Gmail अकाउंट से एक पर्सनलाइज्ड ईमेल सेंड करे। तो सबसे पहले हम आते हैं अपनी ट्रिगर विंडो की तरफ और चूज ऐप में यहाँ सर्च करते हैं आज का हमारा पहला एप्लीकेशन जो है शॉपिफाई। देन ये हमसे पूछ रहा है ट्रिगर इवेंट, तो यहाँ ट्रिगर इवेंट में हम सिलेक्ट करेंगे न्यू कस्टमर, क्योंकि हम चाहते हैं हमारे शॉपिफाई स्टोर में ऐड हो रहे नए कस्टमर का डेटा हम यहाँ Pabbly Connect में कलेक्ट करें। सो ट्रिगर इवेंट में न्यू कस्टमर सेलेक्ट करने के बाद Pabbly Connect ने दिया हमें एक वेबहुक यूआरएल। अब इस वेबहुक यूआरएल की हेल्प से हम शॉपिफाई और Pabbly Connect इन दोनों को ही आपस में कनेक्ट करेंगे। सो ये कनेक्शन का प्रोसेस हम कैसे करेंगे ये पढ़ते हैं हम इसके नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस पे। सो यहाँ लिखा है from your Shopify admin go to settings, notifications, in the webhook section click create a webhook. So ये हमें कह रहा है कि अपने एडमिन अकाउंट से शॉपिफाई स्टोर पर लॉगिन करें और वहां जाके इन स्टेप्स को फॉलो करें ताकि हम इस वेबहुक यूआरएल का यूज़ कर सकें। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको डायरेक्टली ले चलता हूं मेरे शॉपिफाई स्टोर पे और वहां चल के आपको बताता हूं कि कैसे हम इस वेबहुक यूआरएल का यूज़ करेंगे। सो यहाँ हम आ चुके हैं मेरे शॉपिफाई स्टोर के होम पेज पे और अपने होम पेज पे आने के बाद यहाँ लेफ्ट साइड पे नीचे हमें एक ऑप्शन दिखाई देता है सेटिंग्स का। हम यहाँ क्लिक करेंगे सेटिंग्स पे एंड then यहाँ लेफ्ट साइड पे जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इनमें स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और क्लिक करेंगे नोटिफिकेशंस पे। नोटिफिकेशंस पे क्लिक करते ही यहाँ राइट साइड पे हमें कई सारे ऑप्शन दिखाई देते हैं, जिनमें हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और यहाँ हमें एक ऑप्शन दिखाई देगा वेबहुक का। सो वेबहुक के पास दी गई इस क्रिएट वेबहुक की बटन पे हम क्लिक करेंगे और ये एक डायलॉग बॉक्स हमारे पास ओपन हो जाएगा। सो यहाँ पे ये हमसे कुछ डिटेल्स पूछ रहा है, जिसमें सबसे पहले पूछ रहा है इवेंट। तो यहाँ इवेंट में बाय डिफॉल्ट सिलेक्टेड है cart creation. So cart creation से हम इसे चेंज करेंगे कस्टमर क्रिएशन पे, क्योंकि हम चाहते हैं कि एक नए कस्टमर क्रिएट होने पे शॉपिफाई इस वेबहुक के थ्रू डेटा सेंड करे। फॉर्मेट को हम एज इट इज रहने देंगे जेसन पे एंड देन ये हमसे पूछ रहा है यूआरएल। तो यूआरएल में हम वो same URL, same webhook URL enter करेंगे जो हमें Pabbly Connect ने दिया था। तो Pabbly Connect से इस वेबहुक यूआरएल को करेंगे कॉपी और हमारे शॉपिफाई अकाउंट पे करेंगे इस सेम वेबहुक यूआरएल को पेस्ट। देन ये हमसे पूछ रहा है वेबहुक एपीआई वर्जन, तो यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे लेटेस्ट और क्लिक करेंगे सेव पे। तो सेव पे क्लिक करते ही हमने सक्सेसफुली अपना शॉपिफाई अकाउंट Pabbly Connect के साथ कनेक्ट कर दिया है। इसके बाद अब हम जाते हैं हमारे शॉपिफाई स्टोर पे और वहाँ जाके अब हमें अपने शॉपिफाई स्टोर पे एक टेस्ट कस्टमर, एक डमी कस्टमर ऐड करना होगा, रजिस्टर करना होगा, ताकि उस नए रजिस्टर हो रहे कस्टमर का जो डेटा है, जो उसकी डिटेल्स है, उसे हम Pabbly Connect में कलेक्ट कर सके एंड देन अगले, अपने अगले स्टेप में उस कस्टमर की ईमेल एड्रेस पर पर्सनलाइज्ड ईमेल सेंड कर सके। और जैसा कि हम यहाँ Pabbly Connect पे देख सकते हैं, हमें यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स, यानी कि Pabbly Connect इस वेबहुक यूआरएल के थ्रू कुछ डेटा, कुछ रिस्पॉन्स रिसीव करने के लिए वेट कर रहा है। सो यहाँ हम आते हैं अपने शॉपिफाई स्टोर पे और यहाँ पे अपने शॉपिफाई स्टोर पे आने के बाद यहाँ पे क्लिक करते हैं इस लॉगिन के पेज पे।
क्लिक करेंगे क्रिएट अकाउंट पे एंड then यहाँ पे एंटर करते हैं एक डमी कस्टमर की डिटेल्स। ओके, सो यहाँ पे हमने एंटर की है एक डमी कस्टमर की डिटेल्स। इस यूजर का, इस कस्टमर का नाम है माइकल कारस। देन एंटर किया इस यूजर का मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस और पासवर्ड। सो यहाँ हम क्लिक करते हैं क्रिएट पे। सो क्रिएट पे क्लिक करते ही माइकल कारस इस नाम का यूजर एज अ कस्टमर मेरे शॉपिफाई स्टोर पे रजिस्टर हो चुका है, ऐड हो चुका है। अब हम दोस्तों चलते हैं Pabbly Connect पे और वहां चल के देखते हैं कि क्या Pabbly Connect ने हमारे शॉपिफाई स्टोर पे रजिस्टर होने वाले इस न्यू कस्टमर का, इस न्यू यूज़र का जो डेटा है वो कलेक्ट किया है या नहीं। तो हम आते हैं Pabbly Connect पे और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं रिस्पॉन्स रिसीव में वो सेम यूज़र जिसकी डिटेल्स अभी अभी हमने अपने शॉपिफाई स्टोर पे as a customer add register करते वक्त एंटर की थी, माइकल कारस, उस सेम यूज़र की जो डिटेल्स है, जो उसका डेटा है वो हमें यहाँ पे रिसीव हो चुका है। सो यहाँ पे हमारे पास है उस सेम यूज़र का ईमेल एड्रेस, उसका नेम और साथ ही साथ उसका एंटर किया गया फ़ोन नंबर। यानी कि दोस्तों इस Automation को सेटअप करने का जो हमारा फर्स्ट स्टेप था वो हमने सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया है, जिसके हेल्प से हमने पहले शॉपिफाई और Pabbly Connect इन दोनों को पहले एक वेबहुक यूआरएल के थ्रू कनेक्ट किया एंड then अपने शॉपिफाई स्टोर पे एक टेस्ट यूजर, एक डमी यूजर के डिटेल्स एंटर करके एक डमी कस्टमर ऐड किया, एक डमी कस्टमर रजिस्टर किया, ताकि उस नए रजिस्टर हो रहे, नए ऐड हो रहे कस्टमर का जो डेटा है उसे हम Pabbly Connect में कलेक्ट कर सकें। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं अपनी सेकेंड और फाइनल स्टेप की तरफ, जिसमें इस पूरे डेटा को, हमारे कस्टमर के डेटा को अब हम सेंड करेंगे Gmail को, ताकि हम अपने Gmail अकाउंट के थ्रू, इस Automation के थ्रू हमारे कस्टमर की ईमेल एड्रेस पर एक पर्सनलाइज्ड ईमेल सेंड कर सके। सो, ऐसा करने के लिए हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे हमारी एक्शन विंडो पे और यहाँ चूज ऐप में सर्च करेंगे आज का हमारा दूसरा एप्लीकेशन जो है Gmail। देन ये हमसे पूछ रहा है एक्शन इवेंट, तो यहाँ एक्शन इवेंट में हम सिलेक्ट करेंगे सेंड ईमेल और क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करते ही Pabbly Connect हमसे कह रहा है अपना Gmail अकाउंट कनेक्ट करने के लिए। सो यहाँ हम सिलेक्ट करेंगे ऐड न्यू कनेक्शन, क्लिक करेंगे कनेक्ट विद Gmail पे। देन हमें ये पूछ रहा है अपना Gmail अकाउंट सेलेक्ट करने के लिए, हम अपना Gmail अकाउंट सेलेक्ट करेंगे और क्लिक करेंगे कंटिन्यू पे। सो कंटिन्यू पे क्लिक करते ही हमने सक्सेसफुली अपना Gmail अकाउंट Pabbly Connect के साथ कनेक्ट कर दिया है। इसके बाद हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो हमें यहाँ पे कुछ फील्ड्स दिखाई दे रही है, जिसमें सबसे पहली फील्ड है रेसिपिएंट ईमेल एड्रेस की। तो रेसिपिएंट ईमेल एड्रेस की इस फील्ड पे हमें एंटर करना है हमारे कस्टमर का ईमेल एड्रेस, जिसे हम पर्सनलाइज्ड ईमेल सेंड करना चाहते हैं। तो हमारे शॉपिफाई स्टोर पे ऐड हो रहे कस्टमर का जो डेटा है वो हमें यहाँ शॉपिफाई से रिसीव हुआ था Pabbly Connect में। उस डेटा में, उस रिस्पॉन्स में हमें रिसीव हुआ था उस कस्टमर का एंटर किया गया ईमेल एड्रेस। तो यहाँ से इस सेम ईमेल एड्रेस को, इस सेम डेटा को अब हम मैप करेंगे यहाँ पे इस रेसिपिएंट ईमेल एड्रेस की फील्ड पे। और जो मैपिंग का प्रोसेस है दोस्तों ये काफ़ी सिंपल है। हम सिंपली रेसिपिएंट ईमेल एड्रेस के नीचे दी गई इस फील्ड पे क्लिक करेंगे और शॉपिफाई से जो हमें रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है वहाँ से कस्टमर के ईमेल के रिस्पॉन्स को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, मैप करेंगे। सो यहाँ पे हमने सक्सेसफुली अपना रेसिपिएंट ईमेल एड्रेस जो है वो मैप कर दिया है।
देन ये हमसे पूछ रहा है सी सी, बी सी सी और सेंडर्स नेम। तो ये जो तीनों फील्ड्स है ये मैंडेटरी नहीं है, ये रिक्वायर्ड नहीं है, तो इन्हें हम फिलहाल के लिए इग्नोर करते हैं। देन ये हमसे पूछ रहा है ईमेल सब्जेक्ट, कि जो ईमेल हम सेंड कर रहे हैं उस ईमेल की सब्जेक्ट लाइन क्या होगी। सो यहाँ हम एंटर करते हैं हमारे ईमेल की सब्जेक्ट लाइन को। सो यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि जो मेरे ईमेल की सब्जेक्ट लाइन हो वो हो thank you for becoming a part of us. So कुछ इस तरीके की सब्जेक्ट लाइन मैं अपने पर्सनलाइज्ड ईमेल में ऐड करना चाहता हूँ। तो सब्जेक्ट लाइन मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। देन इसके बाद हमें ऑप्शन आता है reply to, email content type. तो ईमेल कंटेंट टाइप में हम इसे प्लेन रहने देंगे एंड देन रिप्लाई टू की भी फील्ड में मैंडेटरी नहीं है तो हम इसे भी इग्नोर करते हैं। देन ये हमसे पूछ रहा है ईमेल कंटेंट। तो यहाँ पे ईमेल कंटेंट की स्पीड में हमें एंटर करनी है हमारे ईमेल की एक्चुअल बॉडी, जो ईमेल हम सेंड करना चाहते हैं, हमारा एक्चुअल कंटेंट उस पर्सनलाइज्ड ईमेल का। सो यहाँ पे जो मैं कंटेंट ऐड करना चाहता हूँ अपने ईमेल का वो मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। ओके, सो तो कुछ इस तरीके का कंटेंट मैं अपने यूज़र्स को पर्सनलाइज्ड ईमेल में सेंड करना चाहता हूँ। सो यहाँ पे ये जो ईमेल है, जो पर्सनलाइज्ड ईमेल है, ये स्टार्ट होता है हाई से एंड देन हाई के बाद हम चाहते हैं कि यहाँ पे मैं ऐड कर दूँ मेरे न्यूली रजिस्टर्ड कस्टमर का नेम। तो यहाँ हाई के सामने इस फील्ड पे हम क्लिक करेंगे और नीचे ड्रॉप डाउन में जो शॉपिफाई से हमें रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है वहाँ से हमारे कस्टमर का जो फर्स्ट नेम है वो मैप कर देंगे। सेम वैसे ही जैसे हमने अपने पिछले स्टेप में ईमेल एड्रेस को मैप किया था। सो ये ईमेल कहता है hi Michael, thank you for your trust and support. By joining us you have become a part of world's best e commerce platform. We are happy to have you and looking forward to making your purchase experience a delightful one. Happy to answer any questions you may have. Regards, Pabbly Store. So कुछ इस तरीके की बॉडी का ईमेल मैं अपने यूजर्स को पर्सनलाइज्ड ईमेल के तौर पे सेंड करना चाहता हूँ। अगर आप चाहें तो अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से यहाँ पे कुछ भी ईमेल क्रिएट कर सकते हैं, किसी भी ईमेल की बॉडी क्रिएट कर सकते हैं एंड देन अपने शॉपिफाई से जो रिस्पॉन्स में डेटा आया है वो डेटा भी आप यहाँ पे मैप कर सकते हैं। सो अपना ईमेल का कंटेंट एंटर करने के बाद ये हमसे पूछ रहा है फाइल नेम और अटैचमेंट। तो मेरे इस फाइल नेम और अटैचमेंट में मैं इस ईमेल में कोई भी फाइल अटैच करके नहीं सेंड कर रहा हूँ, तो इन दोनों फील्ड्स को मैं यहाँ पे इग्नोर करता हूँ और क्लिक करता हूँ save and send test request पे। तो save and send test request पे क्लिक करते ही हमें यहाँ पे एक रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है जो कि हमें एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिखाई देता है और रिस्पॉन्स हमें बताता है कि इस बॉडी का ईमेल, जो ईमेल कंटेंट में हमें एंटर दिया किया था कंटेंट, इस कंटेंट का एक ईमेल हमारे रेसिपिएंट ईमेल एड्रेस पे, इस ईमेल एड्रेस पे सेंड हो चुका है। यानी कि जो ईमेल एड्रेस हमारे कस्टमर ने शॉपिफाई स्टोर पे रजिस्टर करते वक्त एंटर किया था, उस सेम ईमेल एड्रेस पे हमें सक्सेसफुली एक ईमेल सेंड कर दिया है। तो चलिए अब हम डायरेक्टली चलते हैं माइकल कारस इस यूज़र के ईमेल एड्रेस पर, इस कस्टमर के ईमेल एड्रेस पर, और वहाँ चल के देखते हैं कि क्या उस यूज़र को कोई ईमेल, पर्सनलाइज्ड ईमेल रिसीव हुआ है या नहीं। तो हम आते हैं इसके Gmail अकाउंट के इनबॉक्स पे और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, thank you for becoming a part of us, वो सेम सब्जेक्ट लाइन जो हमने Pabbly Connect में यहाँ पे एंटर की थी, उस सेम सब्जेक्ट लाइन के साथ इस यूजर को माइकल कारस को एक ईमेल रिसीव हुआ है। देन यहाँ पे हम देख सकते हैं वो सेम Gmail अकाउंट, जो Gmail अकाउंट हमने यहाँ पे Pabbly Connect के एक्शन स्टेप पे कनेक्ट किया था, उस सेम Gmail अकाउंट से ये ईमेल सेंड किया है। तो ये ईमेल कहता है, hi Michael, thank you for showing your trust and support. By joining us you have become a part of world's best e commerce platform. And then बाकी का ईमेल कंटेंट, वो सेम कंटेंट जो हमने Pabbly Connect में यहाँ पे इस ईमेल कंटेंट की फील्ड पे ऐड किया था। यानी कि दोस्तों हमने देखा कि ये जो पूरा Automation हमने इस वीडियो में सेटअप किया है ये सक्सेसफुली काम कर रहा है, जिसकी हेल्प से हम अपने शॉपिफाई स्टोर पे जो नए Customers ऐड हो रहे हैं, जो नए Customers रजिस्टर हो रहे हैं, उनके रजिस्टर होते ही उनके मेंशन किए गए ईमेल एड्रेस पे ही एक पर्सनलाइज्ड ईमेल सेंड कर सकते हैं। सो इस Automation को हमने सेटअप तो कर लिया है दोस्तों, अब इस Automation को एक बार रियल टाइम में टेस्ट करके देखते हैं। हम आते हैं वापस अपने शॉपिफाई स्टोर पे, जाते हैं अकाउंट सेक्शन पे, करते हैं इस अकाउंट माइकल कारस के अकाउंट से लॉग आउट और एक और डमी, डमी कस्टमर, एक और न्यू कस्टमर यहाँ पे हम ऐड करते हैं, क्रिएट करते हैं। क्लिक करते हैं क्रिएट अकाउंट पे और यहाँ पे हम ऐड करते हैं एक और डमी यूजर की डिटेल्स। ओके, सो यहाँ पे अभी अभी अपने शॉपिफाई के रजिस्ट्रेशन पेज पे मैंने एंटर किया है एक डमी यूजर का डिटेल्स। इस यूजर का नाम है गैरी मोनरो। साथ ही साथ मैंने एंटर किया है इस यूजर का मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस। सो यहाँ हम क्लिक करते हैं क्रिएट पे। सो क्रिएट पे क्लिक करते ही हम देखेंगे कि गैरी मोनरो इस नाम का एक कस्टमर अभी अभी मेरे शॉपिफाई स्टोर पे ऐड हुआ है। अब हम देखेंगे दोस्तों कि जो ईमेल एड्रेस गैरी मोनरो ने एंटर किया था अपने रजिस्ट्रेशन के वक्त, जिस यूज़र का हमने ईमेल एड्रेस रजिस्टर किया था, उस सेम ईमेल एड्रेस पर ऑटोमेटिकली एक ईमेल सेंड हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं गैरी मोनरो उस डमी कस्टमर के मेंशन किए गए ईमेल एड्रेस के इनबॉक्स पे। और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, गैरी मोनरो जिस डमी यूजर की डिटेल्स अभी अभी हमने अपने शॉपिफाई स्टोर पे एक कस्टमर रजिस्टर करते वक्त एंटर किया था, जो ईमेल एड्रेस, उस सेम यूजर के ईमेल एड्रेस पे हमें अभी अभी एक ईमेल रिसीव हुआ है जो कहता है thank you for becoming a part of us, यानी कि वो सेम सब्जेक्ट लाइन जो हमने एंटर की थी। एंड then email कहता है हाय गैरी, यानी कि हमारे कस्टमर का नेम, न्यूली एडेड कस्टमर का name, thank you for showing your trust and support, by joining us you have become a part of world's best e commerce platform. And then यहाँ पे बाकी का वो सेम ईमेल की कॉन्टैक्ट, ईमेल की बॉडी जो हमने Pabbly Connect में एंटर की थी। यानी कि इस Automation को हमने रियल टाइम में टेस्ट करके देखा दोस्तों कि जो पूरा Automation हमने इस वीडियो में सेटअप किया है ये सक्सेसफुली काम कर रहा है, जिसकी हेल्प से हम अपने शॉपिफाई स्टोर पे ऐड होने वाले न्यू Customers को ऑटोमेटिकली इस Automation के थ्रू अपने Gmail अकाउंट से एक पर्सनलाइज्ड ईमेल सेंड कर सकते हैं।
तो चलिए अब हम वापस आते हैं Pabbly Connect पे और यहाँ आके एक बार ब्रीफ में समझते हैं कि हमने पूरा Automation कैसे सेटअप किया। तो सबसे पहले हम आए Pabbly Connect पे और यहाँ आके हमने एक वेबहुक यूआरएल के थ्रू Shopify और Pabbly Connect इन दोनों को ही आपस में कनेक्ट किया। उसके बाद हम गए हमारे Shopify स्टोर पे और वहाँ जाके हमने एक टेस्ट कस्टमर, एक डमी यूजर की डिटेल्स एंटर करके एक डमी कस्टमर हमारे Shopify स्टोर पे ऐड किया, रजिस्टर किया, ताकि उस नए ऐड हो रहे कस्टमर का जो डेटा है उसे हम Pabbly Connect में कलेक्ट कर सके। एंड then जो डेटा हमने Pabbly Connect में कलेक्ट किया था उस सेम डेटा को हमने सेंड किया Gmail को, ताकि हम अपने Gmail अकाउंट से हमारे न्यूली एडेड कस्टमर्स को पर्सनलाइज्ड ईमेल सेंड कर सके। तो सिर्फ यही एप्लीकेशंस नहीं दोस्तों, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं और अपने बिजनेस को ऑटोमेट कर सकते हैं। और हाँ, एक और ज़रूरी बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी जिस पे क्लिक करके आप इस सेम वर्कफ्लो को अपने Pabbly Connect अकाउंट पे क्लोन कर सकते हैं और इस वर्कफ्लो को फ्री में यूज कर सकते हैं।
किसी भी तरीके के हेल्प या फीडबैक के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं admin at the rate Pabbly dot com पर या अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं इस लिंक पर। अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, ऐसे ही कुछ Automation और इंटीग्रेशन से रिलेटेड ऑसम वीडियोस के लिए Pabbly Hindi को सब्सक्राइब करें। तो आज की इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू.